श्री शिवाय नमस्तुभ्यं श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। पूज्य गुरुदेव द्वारा बताया गया रुद्राक्ष का एक छोटा सा उपाय है जो आपको पितृपक्ष में एकादशी के दिन करना है। इस उपाय को करने से यदि आपके घर में पैसा नहीं रुक रहा है तो पैसा रुकना प्रारंभ हो जाएगा। दुकान अच्छी नहीं चल रही है तो दुकान भी अच्छी चलेगी। कोई पैसा लेकर भाग गया तो वो वापस दे जाएगा। कर्जे की मात्रा बढ़ गई है तो वह कर्जा खत्म हो जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप एक लोटा जल लें। जल में आपके घर में जैसा भी रुद्राक्ष हो, कोई सा भी रुद्राक्ष हो, उस रुद्राक्ष को डाल दें। उसके बाद उसमें एक चावल का दाना डाल दें। फिर उस लोटा जल को आप जहाँ पानी पीने का स्थान होता है, रसोई घर में जहाँ आरओ लग रहा है या फिर कोई मटका है जहाँ आप पानी पीते हैं, वहाँ उस स्थान पर 10 बजे से लेकर 12 बजे के बीच में रख दें। फिर शाम के समय प्रदोष काल में उसी लोटा जल के पास में आपको एक मिट्टी का दीपक लंबी बाती का शुद्ध गाय का घी भर के जलाना है। जो दीपक है वो उसका मुख आपको दक्षिण दिशा की तरफ रखना है। ध्यान रहे, जो दीपक है उसमें लंबी बाती का प्रयोग करना है और जो बाती है उसका मुख दक्षिण दिशा की तरफ आपको करना है। ऐसा करने से आपकी ये सारी परेशानियां जो कि कोई पैसा लेकर भग गया है, दे नहीं रहा है, कर्जा बहुत बढ़ रहा है या फिर घर में पैसा रुक नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा बीमारियां बनी हुई हैं, ये सारी परेशानियां आपकी खत्म हो जाएंगी। पितृ भी प्रसन्न होंगे, पितरों का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। उसके बाद दूसरे दिन आपको जो लोटा जल में रुद्राक्ष है उस रुद्राक्ष को निकाल लें और जो एक चावल का दाना है उस चावल के दाने को और जो पानी है उसको आप भगवान शिव की शिवलिंग पर समर्पित कर दें द्वादशी तिथि के दिन। उम्मीद करते हैं ये उपाय आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।